आजकल एक चेहरा सोशल मीडिया पर इंटरनेट सेंसेशन बन चुका है। किसी फिल्मी हीरो की तरह दिखने वाले इस बॉडी बिल्डर शख्स का नाम है AnilGuchikar. Bahubali और Bhagwan Jagannath के बॉडीगार्ड के रूप में मशहूर Anil पिछले साल अचानक से उस समय चर्चा में आए जब लोगों ने उन्हें ओडिशा के पुरी शहर की सड़कों पर Bhagwan Jagannath की रथ यात्रा को खींचते हुए देखा। परिस्थितियां चाहे जितनी भी मुश्किल रही हों, पर हजारों सालों से चली आ रही Bhagwan Jagannath की रथ यात्रा हमेशा भव्य तरीके से निकलती रही। लेकिन पिछले साल कोरोना महामारी के चलते स्थिति थोड़ी सी अलग थी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद रथ यात्रा तो निकली, पर उसमें आम भक्तों को शामिल होने की परमिशन नहीं मिली। केवल Bhagwan Jagannath के सेवक जो सालों से पीढ़ी दर पीढ़ी इस रथ यात्रा को खींच कर ले जाते हैं, वही इसमें शामिल हो सके। इस बीच इस रथ यात्रा को खींचते हुए बॉडी बिल्डर जैसे दिखने वाले एक युवक की तस्वीरें और वीडियो तेजी से वायरल होने लगे। इस नौजवान का नाम है AnilGuchikar और इस साल एक बार फिर Anil के फोटोज और वीडियोस इंटरनेट पर छाए हुए हैं। इन तस्वीरों में तिरालीस साल के Anil रथ पर खड़े हुए हैं और भव्य रथों को खींचते हुए नजर आ रहे हैं। 2014 के दुबई में बॉडी बिल्डिंग की वर्ल्ड चैंपियनशिप में भाग लेकर देश के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीत कर लाने वाले Anil ने 2016 में दुबई में ही mister international India body builders championship में गोल्ड मेडल हासिल किया। इसके अलावा वो चार बार मिस्टर India और सात बार मिस्टर ओडिशा का खिताब अपने नाम कर चुके हैं। लेकिन उनकी सबसे बड़ी पहचान Bhagwan Jagannath के बॉडीगार्ड के रूप में है। कहते हैं हजारों साल पहले जब Bhagwan Jagannath के मंदिर की स्थापना हुई तो उनकी संपत्ति और परंपराओं की रक्षा करने के लिए एक सेना बनाई गई थी, जिसे प्रतिहारी सेना कहते हैं। और अभी भी इस सेना में लगभग तीन हजार प्रतिहारी हैं। Anil भी इसी सेना का एक हिस्सा है और कई पीढ़ियों से उनका परिवार इस सेना में शामिल होकर सेवा करता आ रहा है। Anil भी उसी परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं। Anil बॉडी बिल्डिंग में अपना नाम कमा चुके हैं। खास बात यह है कि ब्राह्मण परिवार में जन्मे Anil ने कभी नॉनवेज तो क्या अंडा भी नहीं खाया, बल्कि शुद्ध शाकाहारी डाइट से ही बॉडी बनाई और किसी भी तरह के नशे से दूर रहते हैं। अभिनेता और मॉडल की तरह दिखने वाले Anil की डाइट में प्रोटीन के लिए दाल, सोयाबीन, ब्रोकली और फैट के लिए देसी घी के अलावा हर रोज चार से पाँच लीटर दूध, दो ढाई किलो फल और आधा किलो चीज शामिल है। वो ये भी कहते हैं कि अगर आप शाकाहारी हैं तो मांसाहारी की तुलना में आपको ज़्यादा वर्कआउट करना पड़ेगा। मंदिर में सेवा करने के अलावा Anil के परिवार का एक होटल बिजनेस भी है।
और वो उसी में एक जिम भी चलाते हैं। 2006 में पिता की मौत के बाद Anil और उनके बड़े भाई मिलकर इस बिजनेस को संभाल रहे हैं। Anil के अनुसार प्रतिहारी सेवक मंदिर के अंदर भगवान की सेवा करते हैं, लेकिन कोविड 19 के कारण उन्हें ग्रैंड रोड पर भी भगवान की सेवा करने का ये सुनहरा मौका मिला और वो अपने जीवन में इस पल को कभी नहीं भूलेंगे।